नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का Pharmacist राघव आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Amoxyclav छह सौ पच्चीस एम जी tablet के बारे में। इस वीडियो में हम इसकी complete information के बारे में जानेंगे, लाइक ये किस तरह से काम करता है, इसके यूजेस क्या क्या हैं उसके बारे में हम डिटेल्स में बात करेंगे, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं और इसका क्या डोज होना चाहिए, किस कंपनी का प्रोडक्ट है, क्या प्राइसिंग है, क्या इसके अल्टरनेट्स आप ले सकते हैं, बोले तो इसके सब्सटीट्यूट brands कौन कौन से हो सकते हैं। तो वीडियो का एंड तक पूरा जरूर देखें फॉर complete information. तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं शुरू। तो दोस्तों Amoxyclav छह सौ पच्चीस एम जी स्ट्रेंथ के साथ में आता है और इसके अंदर अगर कॉम्बिनेशन की बात करें तो amoxicillin पाँच सौ M G plus clavulanic acid एक सौ पच्चीस स्ट्रेंथ के साथ में ये कंबाइंडली आता है। और अगर इसकी बात करें तो इसकी कॉस्टिंग पड़ती है आपको बाईस से तेईस रुपये, बोले तो दो सौ बाईस रुपये या फिर दो सौ तेईस रुपये का इसका पत्ता है। तो आप देख सकते हैं आपके एरिया में कितने का मिलता है। और अगर ब्रांड की बात करें तो दोस्तों ये अबट कंपनी का ब्रांड है जो कि बहुत ही पॉपुलर है और आपको आसानी से कहीं भी इजीली मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थी इसकी एक बेसिक सी इन्फॉर्मेशन। अब सबसे पहले मुद्दे की बात पे आ जाते हैं, इसके क्या क्या यूजेस होते हैं। तो दोस्तों ये एक तरह का एंटीबायोटिक कैटेगरी का प्रोडक्ट होता है या फिर मेडिसिन होती है, तो ऑब्वियस सी बात है बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। तो दोस्तों Amoxyclav छह सौ पच्चीस एम जी स्ट्रेंथ के साथ में आता है और इसका जो सबसे पहला यूज़ है वो है कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया में। जैसे कि अगर आपको खांसी, फीवर, सर्दी लग रही है, शिवरिंग हो रही है, चेस्ट में पेन है या फिर ब्रीदिंग की दिक्कत हो रही है, मतलब सांस लेने में भी दिक्कत है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर्स इसको यूज़ करते हैं। अगर आपको निमोनिया के सिम्टम्स उनको नज़र आते हैं और आपका निमोनिया डायग्नोस होता है तो डॉक्टर्स उस कंडीशन में इसको यूज़ करते हैं। दूसरे नंबर पर दोस्तों Amoxyclav जो होता है ये एंटीबायोटिक है, तो ऑब्वियस सी बात है, तो फर्स्ट चॉइस डेंटल के लिए एंटीबायोटिक में रखा गया है इसको। डाइंटिस्ट होते हैं उनके लिए प्राइमरी चॉइस ऑफ एंटीबायोटिक होती है। जैसे अगर डेंटल सर्जरी के बाद में आपके घाव भरने के लिए भी उस कंडीशन में भी डॉक्टर्स इसको यूज़ करते हैं, या फिर डेंटल से रिलेटेड कोई भी अगर दिक्कत होती है और वहाँ पर एंटीबायोटिक की रिक्वायरमेंट होती है तो इसको प्राइमरली डॉक्टर्स यूज़ करते हैं या फिर डेंटिस्ट यूज़ करते हैं। तीसरे नंबर पे आता है दोस्तों, अगर आपको आई में इन्फेक्शन है तो उस कंडीशन में भी आपको डॉक्टर्स ये प्रिस्क्राइब करते हैं। या फिर अगर आपके ईयर में इन्फेक्शन है, जैसे कि मिडल ईयर इन्फेक्शन में प्राइमरली डॉक्टर्स इसको यूज़ करते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको लंग रिलेटेड कोई दिक्कत है, जैसे कि ब्रोंकाइटिस अगर है तो उस कंडीशन में भी डॉक्टर्स इसको यूज़ करते हैं। या फिर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन से रिलेटेड कोई भी दिक्कत होती है, कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो उस कंडीशन में भी डॉक्टर्स इसको यूज़ करते हैं। इसके अलावा दोस्तों यू टी आई बोले तो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस में भी इसको यूज़ किया जाता है। या फिर अगर आपके ब्लैडर में, गॉल ब्लैडर जो होता है उसमें इन्फेक्शन हो गया है या फिर स्वेलिंग हो रही है तो डॉक्टर्स उस कंडीशन में भी इसको यूज़ करते हैं। या फिर इसके अलावा अगर आपके किडनी रिलेटेड इन्फेक्शन हो रखा है तो उस कंडीशन में भी डॉक्टर्स इसको यूज़ करते हैं, या फिर अगर आपको बोन्स और जॉइंट से रिलेटेड कोई इन्फेक्शन है तो उस कंडीशन में भी डॉक्टर्स इसको प्रेस्क्राइब करते हैं। या फिर दोस्तों अगर आपके चोट लगी है और आपके टाँके लगे हैं या फिर स्टिचेस लगे हैं तो उस कंडीशन में भी डॉक्टर्स Amoxyclav छह सौ पच्चीस को यूज़ करते हैं या फिर इस कॉम्बिनेशन को यूज़ करते हैं। इसके अलावा अगर आपके इंजरी है और इंजरी के बाद में आपके घाव में पस पड़ गया है तो उसको भी सुखाने के लिए डॉक्टर्स इसको यूज़ करते हैं। या फिर अगर आपकी कोई सर्जरी हुई है उसके जख्म भरने के लिए भी डॉक्टर्स इसको यूज़ करते हैं, आपकी चोट को सुखाने के लिए और उसके जख्मों को भरने के लिए। इसके अलावा दोस्तों सेल्यूलाइटिस कंडीशन में भी इसको स्किन स्पेशलिस्ट जो डॉक्टर्स होते हैं वो यूज़ करते हैं, या फिर स्किन में अगर आपके स्वेलिंग हो जाती है उसमें भी डॉक्टर्स इसको यूज़ करते हैं। इवन अगर आपके स्किन से रिलेटेड कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो उस कंडीशन में वाइडली इसको यूज़ किया जाता है डॉक्टर्स द्वारा। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ मेजर यूजेस। इसके अलावा भी डॉक्टर्स इसको अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बहुत सी अदर कंडीशन में भी यूज़ कर सकते हैं। और डिपेंड करता है, डॉक्टर्स देखते हैं जब डायग्नोज करते हैं तो पेशेंट की सिवियरिटी के ऊपर एंटीबायोटिक कौन सी क्लास के एंटीबायोटिक चूज़ करनी चाहिए या फिर किस हिसाब से इसको यूज़ करना चाहिए, वो भी डॉक्टर्स अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से ही देखते हैं। तो डॉक्टर्स पे विश्वास रखें और ऐसी मेडिसिन्स को सेल्फ मेडिकेट बिल्कुल भी ना करें। तो दोस्तों चलिए यूजेस जानने के बाद में अब बात कर लेते हैं ये किस तरह से काम करता है और इसकी डिटेल्स में बात करते हैं। दोस्तों अमोक्सिसिलिन जो होता है ये एंटीबायोटिक है, जैसे मैंने अभी आपसे डिस्कस किया था। इसका काम क्या होता है, जो बैक्टीरिया की सेल वॉल होती है उसको बनने से रोक देता है, जिसकी वजह से बैक्टीरिया ना ही मल्टीप्लाई हो पाता है और ना ही सर्वाइव कर पाता है और वो मर जाता है। और अब आपके दिमाग में सवाल आएगा तो फिर इसके अंदर क्लेवुलैनिक एसिड का क्या काम है। दोस्तों जो क्लेवुलैनिक एसिड होता है ये बीटा लैक्टमेज इनहिबिटर होता है। ये जो एमोक्सिसिलिन का रेसिस्टेंस है ये उसको रिड्यूस करता है और उसकी एक्टिविटी को एनहेंस करने में काम करता है। तो दोस्तों ये था, डिस्कस किया हमने कि ये किस तरह से काम करता है। बात कर लेते हैं इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले नंबर पे आता है नोजिया हो सकती है, इसके अलावा वॉमिटिंग भी हो सकती है, डायरिया हो सकता है, हेडेक हो सकता है, डिजीनेस हो सकती है, स्किन पे रैशेस काइंड ऑफ हो सकता है, ईचिंग हो सकती है, या फिर कोई भी अदर कंडीशन अगर आपको लगती है कि आपको कोई भी अनडिज़ायरेबल इफेक्ट नज़र आ रहा है तो इसको बिल्कुल बंद करके अपने डॉक्टर से तुरंत ही कंसल्ट करें। और अगर हम इसके डोज की बात करें तो हम जनरल डोजिंग की बात करते हैं, वो उसमें बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं कि भाई पेशेंट की कंडीशन क्या है, एज क्या है, बॉडी वेट क्या है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं Amoxyclav छह सौ पच्चीस एम जी tablet के बारे में और एक एवरेज बॉडी वेट और एक एवरेज पर्सन के रिगार्डिंग। तो दोस्तों इसको दो से तीन बार यूज़ किया जा सकता है, बोले तो सुबह, दोपहर, शाम को यूज़ किया जा सकता है और आप इसे खाने के साथ या खाने के बाद ले सकते हैं। एम्प्टी स्टमक या फिर खाली पेट इसको यूज़ ना करें तो it will be very best for you. तो दोस्तों ये थी complete information about Amoxyclav छह सौ पच्चीस एम जी tablet के बारे में। तो अगर आपका फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर अगर आप कोई भी और डाउट है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम से पर भी हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।